हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो के अंदर। हम haryana gk के जितने भी क्वेश्चन आए हैं, चाहे वो Htet में, hpsc में, हरियाणा का कोई भी एग्जाम हो, मध्यकालीन इतिहास या मैं बोलूं हरियाणा के इतिहास को, जैसे हम इसके बाद आएगा आधुनिक काल और इससे पहले प्राचीन काल। आधुनिक काल में हम ब्रिटिश इंडिया के, ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में पढ़ते हैं। मध्यकालीन में हम क्या पढ़ेंगे, तुर्क, चौहान, सल्तनत काल और मराठा। हिस्ट्री को पढ़ने के लिए एक सीक्वेंस चाहिए दोस्तों। सीक्वेंस में मैंने क्वेश्चन अरेंज किए हैं बिल्कुल एकदम से, ताकि आपको बहुत आसानी से याद हो जाए। प्राचीन काल में हम हरियाणा का नामकरण और उससे पहले के जितने भी जो अशोक और जो जितने भी मतलब ऐसे बोल सकते हैं हम प्राचीन इतिहास में हड़प्पा कालीन सभ्यता से और जितने क्वेश्चन बनते हैं वो उस पार्ट में, मध्यकालीन में आज आज देख लोगे आप। इसके बाद इसमें सिर्फ हम मुगल और मराठा को छोड़ के, जिसमें पानीपत की लड़ाई आती है उसको छोड़ के बाकी सारा हम क्या करने वाले हैं, कवर करने वाले हैं और एक सीक्वेंस में कवर करेंगे दोस्तों। वीडियो आपको पसंद आए, एंड में ऐसा लगे आपको कुछ एक वेल स्ट्रक्चर्ड वे में दिया गया है कुछ कंटेंट, ताकि देखिए हिस्ट्री को पढ़ना मुश्किल तभी है जब आपको सीक्वेंस पता नहीं है, और सीक्वेंस तभी पता होगा जब आप एक के बाद एक क्वेश्चन को करोगे। तो हरियाणा के इतिहास में कई युद्ध हुए हैं। हुण, तुर्क, अफगानों ने भारत पर आक्रमण किया था। ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि हरियाणा की भूमि उत्तरी भारत का क्या था, द्वार था। जो भी अफगान की साइड से आता था सबसे पहले भारत में एंटर करने का सबसे ये बोल सकते हैं कि मुख्य द्वार क्या था, हरियाणा था। उत्तरी भारत का ये क्या था, द्वार था। क्लियर है यहां तक की बात। अब यहां से युद्ध स्टार्ट हो जाएंगे। सबसे पहले किसने किया, बाद में कौन आया, सीक्वेंस में करेंगे। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। आपको वीडियो, आपके वीडियो देखकर जाने के बाद वही बचेगा हमारे लिए। हरियाणा का प्रथम आक्रमणकारी तुर्क कौन था? अब देखो हमने सबसे पहले सीक्वेंस में तुर्क को रखा, तो सबसे पहले तुर्क कौन आए, कौन सा तुर्क था, मोहम्मद गजनवी। एक था मोहम्मद गजनवी, एक आएगा गोरी। दोनों को सीक्वेंस में याद रखना। देखियो मोहम्मद गोरी सबसे पहला हुआ, इसने कब कब अटैक किए, 1009 ईस्वी में और 1014 ईस्वी में। याद रखना दोस्तों। मोहम्मद गजनवी ने थानेसर कुरुक्षेत्र पर आक्रमण के दौरान उसका कवि कौन था साथ में, अलबरूनी उसके साथ था। याद रख लेना, अलबरूनी से बहुत क्वेश्चन आए हुए हैं हिस्ट्री में। उस दौरान थानेसर का शासक कौन था, जयपाल था। जयपाल ने चक्कर स्वामी की मूर्ति, थानेसर में चक्कर स्वामी की मूर्ति को महमूद गजनवी ने तोड़ा था। आपको बस इतना याद रखना है, दो तो ये सन याद रखने हैं, 1009 और 1014 के अंदर मोहम्मद गजनवी ने अटैक किए थे भारत पर, पहला तुर्क यही था। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन, हरियाणा पर आक्रमण में महमूद के साथ जाने वाला अलबरूनी ने अपनी पुस्त-, प्रसिद्ध पुस्तक में इन घटनाओं का व्याख्या किया। उस बुक का क्या नाम है, किताब उल हिंद। किताब उल हिंद किसकी है, अलबरूनी की है। और अलबरूनी किसके साथ है, मोहम्मद गजनी के साथ। गजनी ने कब अटैक किया, 1009 और 1014। सीक्वेंस में याद करवा दूंगा दोस्तों आपको, और याद होंगे ये सारे क्वेश्चन। मोहम्मद गजनी ने हरियाणा के थानेसर पे कब अटैक किया, अभी देखा सर, गजनी बोल देते हैं, गजनवी बोल देते हैं, ठीक है, तो क्या आएगा 1014 और 1009 था। क्लियर है यहां तक की बात, आप देख लो 1009 और 1014 के अंदर। क्लियर है, आगे बढ़े।
तराइन का प्रथम युद्ध किस वर्ष लड़ा गया? अब ये जो तराइन है इसको तरावड़ी भी बोलते हैं, तरावड़ी क्या बोलते हैं? तरावड़ी। और ये कहां है? करनाल के अंदर है दोस्तों। कहां है? करनाल के अंदर। दिल्ली से 113 किलोमीटर दूरी पे ये युद्ध लड़ा गया था और ये ग्यारह सौ इक्यानवे में। अब थोड़ा सा सीक्वेंस देखो क्या था। अब मोहम्मद जो 1000 ईस्वी में दो युद्ध हुए वो निकल गए, 1009 और 1014 वाले। अब हम कौन सी सदी में आ गए? बारहवीं सदी में आ गए। और बारहवीं सदी में मतलब 1100 कुछ चलेगा। अब देखो ग्यारह सौ उनतालीस में हरियाणा पर शासक था अरुणाराज चौहान और उसके बाद ग्यारह सौ इक्यावन में शासक था विग्रहराज चतुर्थ, इसको वन फोर भी लिखा हुआ मिल सकता है। और इक्यानवे में तराइन का प्रथम युद्ध हुआ, वो किसके बीच हुआ? पृथ्वीराज चौहान वर्सेज मोहम्मद गोरी। किसके बीच? मोहम्मद गोरी, मोहम्मद गोरी के बीच में। और इसको देखिए किसके साथ लड़कर जो पृथ्वीराज चौहान की विजय हुई थी उसमें इनका सहयोग किसने किया था? हांसी के गोविंद राय ने। ठीक है, गोविंद राय की सेना के साथ मिलकर लड़े थे और सुपर हीरो या वास्तविक हीरो भी कहा जाता है गोविंद, गोविंद राय को इस युद्ध का, तराइन का युद्ध जो करनाल में लड़ा गया था दिल्ली से 113 किलोमीटर की दूरी पे। ठीक है, और किसकी विजय हुई थी? पृथ्वीराज चौहान की विजय हुई थी तराइन के प्रथम युद्ध में। और किसके साथ हुआ था? मोहम्मद गोरी के साथ। मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को निम्नलिखित में से किस स्थान पर हराया था? तो तरोरी, ये वही है, तरावड़ी भी बोल देते हैं इसको, और ये जो पीछे वाले क्वेश्चन में जैसे लिखा हुआ था तराइन भी बोलते हैं। तो तीनों नाम में से कुछ भी आ जाए, पृथ्वीराज चौहान के साथ मोहम्मद गोरी का। मोहम्मद गजनी जा चुके हैं, निपट चुके हैं। तरावड़ी की लड़ाई के बाद सिरसा किसके नियंत्रण में आ गया था? ये जो तरावड़ी की लड़ाई हुई, कौन सी दूसरी लड़ाई जब हार गए थे उसके बाद ये जो सिरसा का इलाका था वो कहा गया था, जो राजस्थान सीमा में लगता है, आपको पता होगा, नासिर उद्दीन कबाचा, इसको देकर गोरी चला गया था। मोहम्मद गोरी ने किसको दे दिया था ये इलाका? नासिर उद्दीन कबाचा को। उसके बाद देखो पृथ्वीराज पृथ्वीराज चौहान तराइन की दूसरी लड़ाई में डैश से हार गए थे। किससे हारे थे? मोहम्मद गोरी से। अब देखो पहला युद्ध तो पृथ्वीराज चौहान जीत गए थे, दूसरा देखो तराइन का दूसरा युद्ध कब हुआ? पृथ्वीराज चौहान वर्सेस मोहम्मद गोरी। इस काल में, इसी काल में पृथ्वीराज ने क्या किया था? गोहाना नामक शहर बसाया था। ये गोहाना कहाँ है? सोनीपत के अंदर है। कहा है? सोनीपत खरखोदा। ठीक है, और अगर मैं बात करूं पृथ्वीराज चौहान के जो दरबारी कवि थे वो कौन थे? चंद्र बरदाई, जिन्होंने क्या लिखी थी? पृथ्वीराज रासो लिखी थी। क्लियर है यहां तक? अब देखो दो जा चुके हैं, गजनी जा चुका है, गोरी जा चुका है। ठीक है, ये युद्ध करने के बाद बारह सौ छह के आसपास क्या हो गया था? मोहम्मद गोरी की डेथ हो गई थी। बारह सौ छह में डेथ हुई, उसके बाद सल्तनत काल आरंभ हुआ। इसका मतलब तुर्क थे पहले, पहले कौन थे? तुर्क। अब जो सीक्वेंस में हम देख रहे थे आपको समझ में आएगा कि जैसे यहां मैं बता रहा हूं चौहान, चौहान अभी हम देख रहे हैं, पृथ्वीराज चौहान लड़ रहे हैं, तुर्क दो आगे लड़ाई करके चले गए, उसके बाद एक दो मर गया। सल्तनत काल इसी को बोलेंगे। अब किसको बोलेंगे सल्तनत काल, वो भी इस वीडियो में तुम्हें समझ में आएगा कंप्लीट एकदम से। मेरे ख्याल में यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी सीक्वेंस में। अब देखो मोहम्मद गोरी मरा, सल्तनत काल स्टार्ट हुआ। कुबा कुतुबुद्दीन ऐबक 1206 में, इसी को बोलते हैं गुलाम वंश की इन्होंने क्या की थी, स्थापना की थी, गुलाम वंश या दास वंश जिसको बोलते हैं 1206 में। चार साल ये रहे, ये मर गए। ये मरने के बाद कौन आया? इल्तुतमिश आया। इनके बाद कौन आया? ऐबक के बाद कौन आया? इल्तुतमिश। जब इल्तुतमिश बारह से छत्तीस छत्तीस में इल्तुतमिश गया तो उसके बाद रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान अपने लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनकी मृत्यु कहां हुई थी? कैथल में। और दिल्ली पे बैठने वाली पहली महिला शासक थी 1240 में इसकी मृत्यु होती है कैथल के अंदर, जन्म कैथल। और इनके पति का नाम अल्तुनिया था, उनके साथ ही मार दिया गया था, ठीक है। और मकबरा भी कहां है? कैथल के अंदर। अब ये क्वेश्चन आते रहेंगे, आप देखते रहना। निर्णायक युद्ध कौन सा था? इसने उत्तरी भारत में मुस्लिम प्रभुत्व की नींव रखी। निर्णायक युद्ध कौन सा था? तराइन का दूसरा युद्ध, जिसके अंदर मोहम्मद गोरी जीत गया था और पृथ्वीराज चौहान हार गए थे। क्लियर है यहां तक की बात? तीसरा ये वाला। नेक्स्ट देखिए, 1320 में हरियाणा में तुगलक वंश की स्थापना किसने की थी? गयासुद्दीन तुगलक ने। किसने की थी? गयासुद्दीन तुगलक ने। कब किया? देखो 1320, 1320। अब देखो सीक्वेंस में चलता आ रहा है, 1006 से चले, एक, एक हजार नौ में अटैक किया, फिर 14 में अटैक किया, फिर क्या हुआ, तरावड़ी के दो युद्ध आए और फिर 1320 आ गया। अब 14वीं सदी में आ गए हम गयासुद्दीन तुगलक। अब तुगलक में हम फिरोज शाह तुगलक को ज्यादा पढ़ते हैं हरियाणा के अंदर, जिन्होंने क्या किया था आपको पता है, अपने बेटे फतेह खां के नाम पर, अपने बेटे फतेह खां के नाम पर क्या किया था, फतेहाबाद शहर बसाया था तेरह सौ बावन ईस्वी में, ठीक है। और इन्होंने हिसार भी बसाया था तेरह सौ चौदह, तेरह सौ चौवन ईस्वी में, ठीक है। हिसार फिरोजा भी कहा जाता है। हरियाणा में नहरों का सबसे पहले जो मैं बनाऊं कि नहर बनवाई किसने थी, फिरोज शाह तुगलक ने। और इन्हीं के टाइम पे तैमूर लंग ने हरियाणा पे अटैक किए थे, फतेहाबाद पे, रानिया में, ठीक है, वो भी क्वेश्चन आएंगे। तो मैं क्या कहना चाहता हूं, फतेहाबाद और दोनों को बसाया था, जब दोनों एक साथ आए तो पहले किसका नाम आया, फतेहाबाद को। तेरह सौ बावन में फतेहाबाद, जिसको पिंक सिटी भी बोला जाता है, हरियाणा की पिंक सिटी। क्लियर है यहां तक की बात। सूती धागे के लिए फेमस है फतेहाबाद, सूती धागे के लिए पूरे हरियाणा में बोल दिया जाए कौन है तो फतेहाबाद। चलिए आगे बढ़ते हैं। हरियाणा के फतेहाबाद जिले का नाम चौदहवीं शताब्दी में नींव रखने पर नाम श्रोतीय नगर में आता है, जिसका प्रमुख फतेह खां के नाम पर किसने लिखा था, फिरोज शाह तुगलक ने। गयासुद्दीन तुगलक तो क्या थे, इनसे पहले चले गए थे, नींव रखी थी उन्होंने गुलाम वंश की, ठीक है। अब क्या है, फिरोज शाह तुगलक हिसार से रिलेटेड, हिसार शहर की स्थापना फिरोज शाह तुगलक। आगे बढ़ जाते हैं। ग्यारहवीं सदी में अल बरूनी के इतिहास की किताब उल हिंद में देश का एक प्रसिद्ध झील का उल्लेख मिलता है। किसका, देखो तुम थोड़ा सा कोरिलेट करो, अल बरूनी किसके साथ आया था, कहां गया था, तुम कहोगे सर गजनी के साथ आया था, और थानेसर में जो अटैक हुए थे जयपाल के टाइम पे, तो थानेसर कहां है, कुरुक्षेत्र में, और कुरुक्षेत्र में क्या है, ब्रह्म सरोवर, तो किसका मिलेगा, ब्रह्म सरोवर का उल्लेख मिलेगा। दमदमा कहां है, दमदमा कहां है सर, दमदमा, सोहना, गुरुग्राम, बड़खल, फरीदाबाद। आगे बढ़ो। अल बरूनी ने अपनी किताब किताबुल हिंद में थानेसर का वर्णन किया है। यह ईरानी यात्री था, थानेसर की यात्रा की, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं।
चिश्ती पंथ की स्थापना शेख फरीद ने की थी, याद रखना। हरियाणा में चिश्ती पंथ की स्थापना किसने की? शेख फरीद ने। अब वह किस नाम से जाने जाते हैं तो उनका नाम याद रखना, इनका दूसरा नाम क्या था? फरीदुद्दीन सकारगंज। किसका? फरीद, शेख फरीद का। क्लियर है? आगे बढ़े। हरियाणा में चिश्ती सिला सिला सिलसिला किसने स्थापित किया? हरियाणा में चिश्ती सिलसिला किसने किया था? बाबा फरीद ने। क्लियर है? आगे बढ़े। अजोधन और डेस में निवास के दौरान बाबा फरीद ने सूफीवाद का प्रचार किया था, तो वो किया था हांसी और अजोधन में। हांसी अपने को याद रखना है, इंपॉर्टेंट अपने लिए। तैमूर ने हरियाणा में कौन से साल अटैक किया था? अब देखो तेरह सौ बावन, तेरह सौ चौवन मैंने अभी किसकी बात की थी? फिरोज शाह तुगलक की। मैंने कहा उनके दौरान, तो ये कब से कब तक रहे थे फिरोज शाह तुगलक, जिन्होंने फतेहाबाद और हिसार की स्थापना की थी, वो तेरह सौ अराउंड राउंड अट्ठासी तक, तेरह सौ अट्ठासी तक, आई थिंक अट्ठासी था एग्जैक्ट वैल्यू, एग्जैक्ट अट्ठासी था, ठीक है। इसमें आपको यह देखना है कि तैमूर लंग ने जो अटैक मारा वो तेरह सौ अट्ठानवे में, तेरह सौ अट्ठानवे में तैमूर लंग का अटैक, सिरसा फतेहाबाद हिसार पर तैमूर लंग के अटैक हुए, ठीक है। तैमूर लंग की आत्मकथा क्या है? मलफुजात, ये याद नहीं रखनी आपको, तुर्की भाषा में है, और समरकंद एशिया से आते हैं तैमूर लंग। मेरे ख्याल में आपको समझ में आ रहा होगा मामला एकदम फिट, ठीक है। आगे बढ़े। हरियाणा में किस नगर और नगरों पर तैमूर ने आक्रमण किया? अभी हमने देखा था सिरसा, फतेहाबाद और हिसार। रानिया जो कि अभी किसके अंदर है? सिरसा के अंदर। उस टाइम एक रियासत हुआ करती थी। तेरह सौ अट्ठानवे के अंदर ये अटैक हुए थे। किसके अंदर? तेरह सौ अट्ठानवे के अंदर। क्लियर है दोस्तों, समझ में आ रहा है? वीडियो को लाइक कर देना अगर पसंद आ रहा हो, और एक सीक्वेंस में ऐसा लग रहा हो आपके लिए मेहनत की गई है, क्वेश्चंस को एक सीक्वेंस में लगाया गया है ताकि याद करने में आसानी हो। अब आता है असीगढ़ का किला भी कहा जाता है, किसने बनवाया था? पृथ्वीराज चौहान ने। इन्होंने एक गोहाना जो हमने पढ़ा स्टार्टिंग में बारहवीं सदी के अंदर, ठीक है, तराइन के युद्ध के दौरान आपको याद आता होगा पृथ्वीराज चौहान, असीगढ़ का किला और गोहाना। और असीगढ़ का किला कहां है? हांसी के अंदर है। कहां है? हांसी के अंदर है। हांसी में स्थित असीगढ़ का किला जो कि बारहवीं सदी में बनवाया गया था, देश भी कहलाता है। क्या कहलाता है? लाठियों का किला, चाकुओं का किला, तलवार का किला और कुल्हाड़ी का किला। हिसार के सारे क्वेश्चन किए प्रीवियस ईयर, उस दिन भी ये क्वेश्चन किया था। तलवार का किला, तलवार का किला कहलाता है हांसी का असीगढ़ का किला। बारहवीं सदी में किसने बनवाया था? पृथ्वीराज चौहान ने बनवाया था। उसके बाद अनंगपाल ने, अनंगपाल के पुत्र द्रुपद ने इसमें तलवार का निर्माण वाली फैक्ट्री लगाई और इसलिए इसको तलवार का किला भी कहा जाता है। यह भी आपको याद रखना है। मोहम्मद गोरी ने चंदावर की लड़ाई में देश को पराजित कर दिया। यह बेसिकली देखा जाए तो अगर मैं बात करूं तो हरियाणा का क्वेश्चन नहीं। चंदावर जो कि आज के टाइम में कहां है? उत्तर प्रदेश में। जयचंद को हराया था। किसको हराया था? जयचंद को। याद रखना चाहो तो रख सकते हो, अदरवाइज कोई जरूरी नहीं है। बस याद इसलिए रखना है क्योंकि पृथ्वीराज चौहान इसका आंसर मत कर देना, चंदावर की लड़ाई में मोहम्मद गोरी, ठीक है। अब मोहम्मद गोरी ने अपने तो दो ही याद रखने, अपने तो स्टार्टिंग वाले तराइन वाले, ठीक है।
बारहवीं शताब्दी में किस चौहान ने हरियाणा पर आक्रमण कर तोमरों को पराजित किया था? तो किसने किया था? अग्रोणो राज्य ने। किसने किया था? अग्रोणो राज्य ने। पृथ्वी विग्रह राज चतुर्थ हमने देख चुके हैं, ते कौन सी सदी में थे? ग्यारह सौ इक्यावन वाली में, ठीक है। उसके बाद पृथ्वीराज चौहान ने अटैक मारे। हरियाणा में हरियाणा राज्य में हिसार की स्थापना देश एक शासक ने की थी, वो क्या था? मुसलमान था। मुसलमान ही तो था, हिंदू नहीं था, बुद्ध नहीं था, सिख नहीं था। इसे फिरोज फिरोज शाह तुगलक क्या था? मुसलमान शासक था। आगे बढ़ जाते हैं। हरियाणा के इस स्थान पे फिरोज शाह तुगलक ने तेरह सौ चौवन में किला, किसमें? हिसार में। आगे बढ़ जाते हैं। कैथल जिले में देश का मकबरा है जो कि भारत की पहली महिला शासक था। हमने आज ही देखा रजिया सुल्तान 1236 से 1240, चार साल इन्होंने क्या किया, दिल्ली की राजगद्दी पे बैठने वाली पहली, ठीक है। रजिया सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक के उत्तराधिकारी इल्तुतमिश की मृत्यु जो कि 36 में हुई थी, ठीक है। उसके बाद रजिया सुल्तान को बनाया गया था और 13 अक्टूबर 1240 को कैथल के रजिया और उसके पत्नी अल्तुनिया को बंदी बनाकर अगले दिन उनकी हत्या कर दी गई थी। और उनका मकबरा कहाँ है? कैथल में। यह मकबरा देश एशिया का प्रथम महिला स्मारक है। और ये आपको पता है कि विद्रोह किया था अमीर लोगों ने कि एक लड़की को सुल्तान कैसे बना दिया, उसके चलते रात को इनको बंदी बनाकर हत्या कर दी गई थी दोनों की। देश ने अपनी पुस्तक किताबुल हिंद में कैथल को कविलत संदर्भित किया है, तो वही कौन है? अल बरूनी। कौन है? अल बरूनी ने अपनी पुस्तक किताबुल हिंद। तीन बार ये क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों, देखिए रिपीट होते हैं क्वेश्चन, आपको एक सीक्वेंस याद होना चाहिए। अब नया क्वेश्चन स्टार्ट हुआ है। मेवात की खानजादा जनजाति का संस्थापक कौन है? बहादुर नाहिर। याद रखना है, मेवात की खानजादा संस्था का संस्थापक माना जाता है बहादुर नाहिर को। और मेवात का नया नाम अब क्या है? कमेंट सेक्शन में बताओगे। निम्नलिखित में से मेवात की खानजादा संस्था जनजाति का स्थापक बहादुर नाहिर। हांसी का दरवाजा किसने बनाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। और अलाउद्दीन खिलजी रहे थे 1290 से 1316 तक। अलाउद्दीन खिलजी इतिहास में आर्थिक सुधारों के लिए प्रसिद्ध है। कैथल का मुफ्ती था, इकदार भी था अलाउद्दीन खिलजी। आगे बढ़ते हैं। हरियाणा में वहाबी नेता आंदोलन नहीं था, ये है स्टेट में पूछा हुआ क्वेश्चन। और इसका जो भी मोहम्मद वाले हैं वो सारे वहाबी नेता था। मौलवी मोहम्मद कासिम, मोहम्मद जाफर, मोहम्मद सफी। कौन नहीं था? विलायत अली खान इसका आंसर होगा। अगर क्वेश्चन कभी रिपीट होता है तो याद रख लेना, मोहम्मद वाले सारे थे। दिल्ली के किस सुल्तान ने मेयो का नरसंहार और लूट के माध्यम से दंडित करने का प्रयास किया था? तो वो कौन थे? बलबन थे। बलबन का शासन रहा था बारह से बारह इन्होंने डोसी का किला और कन्नौज का किला बनाया था। अरे ये कौन से जिले में है? ये दोनों कौन से जिले में है? कमेंट सेक्शन में बताओगे। जहां सबसे ज्यादा खनिज पाए जाते हैं हरियाणा में, कौन सा किला है? ढोसी का किला और कन्नौज का किला। गुलाम वंश का अंतिम शासक जिसने हरियाणा में जंगल कटवा दिए थे, अत्याचार किया था, तो वो कौन था? बलबन था। कौन था? बलबन ने नरसंहार किया, जंगल कटवा दिए, गुलाम वंश का अंतिम शासक था। बहोर शिलालेख जो कि हर नायक को संदर्भित करता है, किसके काल से संबंधित है? तो वो है बलबन के काल से। किसके काल से? बलबन के काल से।
निम्नलिखित में से कौन सा नेता मेवातियों के विरुद्ध अपने अभियान के दौरान बलबन के द्वारा पकड़ा गया था? वो था मलका। याद रखना है दोस्तों, कौन था? मलका। काफी डीप में क्वेश्चन पूछा गया है, कभी भी रिपीट हो सकता है। क्या आएगा नाम है? मलका। आगे देखिए, राज पिथौरा किसे कहा जाता है? राज पिथौरा कहा जाता है पृथ्वीराज चौहान को। ये तो उपाधि है तो आपको याद ही रखनी पड़ेगी। गोहाना का नामकरण किस राजा के द्वारा हुआ था? तो हम दो बार पढ़ चुके हैं, बारहवीं सदी में पृथ्वीराज चौहान, गोहाना और अस्सीगढ़ का किला बारहवीं शताब्दी में, बारहवीं शताब्दी में। विग्रह राज चतुर्थ के तीन शिलालेखों का किस स्तंभ में मिलता है? टोपरा के स्तंभ में। आपको पता है जो फिरोज शाह तुगलक थे उन्होंने अशोक, अशोक जो स्तंभ था उसको यहां से ले जाकर दिल्ली कोटला में जाकर क्या लगा दिया था? स्थापित कर दिया था। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है? विग्रह राज चतुर्थ हम देखते ही आ रहे हैं स्टार्टिंग में, जब हमने अग्रणोराज, विग्रह राज चतुर्थ और पृथ्वीराज चौहान की जो पहली लड़ाई देखी थी उस टाइम मैंने यहां स्लाइड में यहां डाल रखा था, अगर आपको याद आ रहा हो तो। ठीक है, हिसारे फिरोजा, इसको हिसारे फिरोजा का मतलब है किला, और ए फिरोजा किसने हटा दिया था? अकबर ने। अब नेक्स्ट आने वाले टाइम में हम आगे क्या पढ़ेंगे, इसके बाद भी हम आगे जैसे चलेंगे तो हम पढ़ेंगे अपना अकबर आएगा, अकबर जैसे बाबर की लड़ाई, पानीपत की लड़ाई पढ़ेंगे बाबर के बारे में, और जो आगे का बचा हुआ है वो दूसरे पार्ट में जिसमें मुगल आएंगे। अब देखो थोड़ा सा और डिटेल में जानो। देखो 1526 ईस्वी तक तुर्कों और अफगानों का आधिपत्य रहा। भारतीय इतिहास में इस काल को सल्तनत काल कहा जाता है। पंजाब, हरियाणा और उत्तर का बड़ा भाग यहाँ शामिल था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद रजिया सुल्तान को बनाया, अमीरों ने विरोध किया। 13 अक्टूबर 1240 की इसकी मृत्यु कर दी गई। अब देखो दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला अंतिम हिंदू शासक कौन था? तो ये सबको पता है, हेमचंद्र, ठीक है, जो कि रेवाड़ी से बिलोंग करते थे। अब हम आगे पढ़ेंगे बाबर, बाबर के आक्रमण, पानीपत की लड़ाई, फिर हम आगे चलेंगे, फिर आधुनिक काल आ जाएगा। अभी तक यहां आपके पास 60 के अराउंड क्वेश्चन और करने, तो ये था भाग वन, इसको जरूर देख लेना दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। 60 क्वेश्चन के आसपास और बचे हुए हैं, कल जल्दी आपको इसके बाद नेक्स्ट पार्ट मिल जाएगा। वीडियो का लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद आप सभी का, आपका दिन शुभ हो। Thank you so much, have a nice day. अपने जीवन में सफलता पाइए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अगर कंटेंट पसंद आया हो, मेहनत लग रही हो आपको तो।